Hello friends, welcome back. आज मैं आप सभी को ये स्वेटर डिज़ाइन बताने वाली हूँ, जो कि मैंने यहाँ पे तीन कलर के ऊन का इस्तेमाल किया है और साथ ही मैंने यहाँ पे मोती के साथ इसे डेकोरेट किया है। तो ये देखिए बहुत ही खूबसूरत से डिज़ाइन है और ये और इस वाले फन डिज़ाइन के बीच में मैंने पांच फंदों का गैप रखा है। अगर आपको ये गैपिंग सही लग रहे हैं तो आप ये पांच फंदों का गैप रख लें, नहीं तो फिर आप इसे बढ़ा भी सकते हैं और अगर ज़्यादा लग रहे हैं तो इसे कम कर लें। और इस स्वेटर डिज़ाइन को आप किसी के भी स्वेटर में अप्लाई कर सकते हैं, जैसे लेडीज़ हो गए, कार्डिगन हो गए, या फिर बॉर्डर में आप इसे अप्लाई कर सकती हैं, कैप में अप्लाई कर सकती हैं, मफलर में आप इसे बहुत आसान तरीके से बना सकती हैं। तो मैं यहाँ पे इसके ऊपर ही आपको ये डिज़ाइन बना करके दिखाऊंगी। आप एक फूल को भी अप्लाई कर सकती हैं किसी कहीं पे भी। तो देखिए इस वाले फूल से यहाँ पे मैंने पाँच फंदों का, सॉरी पाँच सिलाई का गैप रखा है। सिंपल ही मैंने यहाँ पे उल्टे सीधे चार पांच सिलाई बिन करके गैप कर लिया है। अब जो है यहाँ पे मैं आपको डिज़ाइन बताऊंगी। तो देखिए पहले फंदे को स्किप करेंगे और एक फंदे को सीधा बीनेंगे, फिर एक दो तीन तीसरे वाले फंदे जो हैं इसके नीचे हम लेकर के जाएंगे। आप देखिए इस तरीके से one two three four five या पांच फंदे हमें यहाँ पे इस तरीके से नीचे काउंट करके और उसके बाद सिक्स वाले में होल में सिलाई को इन करने हैं। याद रखिए यहाँ पे दो फंदे हमने एक्स्ट्रा बीनने से पहले ही यहाँ पे तीसरे वाले फंदे में जो है इस तरीके से गिन करके हम पांच फंदे नीचे जाएंगे और सिलाई को इन करेंगे और ये हरे रंग के ऊन से हम इसका पहले पत्ती बना लेंगे। इस तरीके से सिंपल से हम निकालेंगे ऊन को और इसे हमें अभी कुछ नहीं करना है। और यहाँ पे हमें नेक्स्ट जो है इसे हमें बीनना है। देखिए एक दो तीन चार और एक ये पाँच, पाँच फंदे हमें सिंपल ही बीन लेने हैं। वापस से हम सिलाई को उसी होल में लेके जाएंगे और इस तरीके से सिलाई को इन करेंगे। अब जो है हम वापस से यहाँ पे फंदे निकालवाए निकालेंगे सिंपल से इस तरीके से, कुछ इस तरीके से फंदे निकालेंगे। वापस से हमें पांच फंदों का गैप रखना है। तो यहाँ पे येलो कलर के ऊन से हमें बीनना है। एक दो तीन चार पाँच, पांच फंदों का हमने गैप रख लिया है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे वापस से हम इस वाले तीसरे वन टू दो फंदे को छोड़ के तीसरे वाले फंदे में हम ऐसे काउंट करेंगे one two three four five. इसको हम यहाँ पे सिलाई को इन करेंगे अब दो फूल के बीच में इसे लेकर के जाएं और इस तरीके से देखिए फंदे निकाल लें और उसके बाद फिर यहाँ पे फाइव फंदे जो है हमें बीनने हैं। इसे हरे वाले को थोड़े से ढीला ही रखना है, ज़्यादा टाइट नहीं करना है। और फिर येलो कलर के ऊन से मैं यहाँ पे फाइव फंदे बीन रही हूँ। आप जो भी कलर के ऊन का बेस बनाना चाहती हैं उस कलर के ऊन से आप यहाँ पे फाइव फंदे बीन लें। उसके बाद वापस से हम यहीं पे वो इसी होल में सिलाई को इन करेंगे इस तरीके से और ये ऊन को हम ऐसे हरे वाले ऊन को लेकर के आएंगे और एक फंदे निकाल लेंगे सिंपल से। अब जो है येलो वाले ऊन को थोड़ा सा टाइट कर देंगे और फिर वापस से हमें फाइव फंदों का गैप बनाना है। तो ये जो है हमने पत्ती, ये हरे रंग के जो है फंदे वो हमने बढ़ाए हैं। तो इधर से हमें नेक्स्ट रो में मैं आपको घटा करके बताऊंगी इसे कि कैसे घटाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस वाले बीच वाले फंदों में हम आ जाएंगे। एक फंदे और मैं बीन लेती हूँ। अब जो है एक दो दो फंदों को छोड़ के तीसरे वाले फंदे में वापस से हम नीचे जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, और ये इस तरीके से। और फिर नेक्स्ट हमें पत्ती के लिए जो है हरे रंग का ऊन का इस्तेमाल करना है और थोड़ा सा इसे ढीला ही रखेंगे और फिर यहाँ पे पांच फंदे बीनेंगे, एक दो तीन चार और एक ये पाँच। पाँच फंदे बीन लेने के बाद वापस से हम उसी होल में सिलाई को इन करेंगे और इस तरीके से निकालेंगे। फिर नेक्स्ट हमें इसी तरीके से आपको पूरी रो बना लेनी है। अगर आप पूरे स्वेटर में इस डिज़ाइन को बनाना चाहती हैं तो पूरी रो जो है सिलाई का आप इसी तरीके से दो फूल के बीच में आप बनाते चली जाएं। नेक्स्ट रो में आप यहाँ पे डिज़ाइन बनाएंगी। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से ये डिज़ाइन मतलब पत्ती का पहला फर्स्ट रो आपको इसी तरीके से बनाना है। नेक्स्ट रो हमें क्या करना है, रॉन्ग साइड से जितने भी हमने यहाँ पे फंदे बढ़ाए हैं इसे हमें घटाना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से स्किप करेंगे और यहाँ पे हमारा ग्रीन कलर के ऊन का इस्तेमाल ख़त्म हो चुका है। अब हम नेक्स्ट डिज़ाइन में बनाएंगे। तो आप इसे यहाँ पे कट कर सकती हैं या फिर वापस इसे लेकर के जा सकती हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हरे फंदे और एक यहाँ पे पीले फंदे, उनके दोनों को हम एक साथ ही यहाँ पे घटा देंगे। तो जो भी हमने यहाँ पे फंदे बढ़ाए हैं वो भी घट रहे हैं।
देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से ये याद रखिएगा, आप जब भी घटाएंगे तो ये हरे वाले फंदे हमारा स्टार्टिंग में होना चाहिए फ्रंट में, और ये येलो वाले रॉन्ग साइड पीछे साइड में होना चाहिए। और इसी तरीके से हम इसे घटा देंगे। तो जो भी हमने फंदे बढ़ाए थे उसे हम यहाँ पे घटा लेंगे। वापस से यहाँ पे दो फंदों का एक फंदा करेंगे। यहाँ पे भी हम दो फंदों का एक फंदा करेंगे। इसी तरीके से रॉन्ग साइड से हमें सभी फंदों को इक्वल येलो कलर के ऊन से बना लेना है। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमने ये पूरी सिलाई बीन करके कंप्लीट कर लिया है और ये कुछ इस तरीके से नज़र आएंगे। अब जो है हम यहाँ पे येलो कलर के ऊन का इस्तेमाल करेंगे। तो ये जो हमने पांच फंदे बीच में बनाए थे तो अब बच गए हैं एक दो तीन चार, चार फंदे बच गए हैं बीच में। तो ये हमें ये बीच वाले दो फंदों के बीच वाले सिलाई में इस तरीके से हमें बनाना है। तो देखिए पहले फंदे को हम स्किप करेंगे और दो फंदे हम बीनेंगे। देखिए एक और एक ये दो, दो फंदे बीन लिए। अब इस वाले सिलाई में इस तरीके से नीचे लेकर के जाएंगे और यहाँ पे सिलाई को इन करेंगे। और ब्लैक कलर का मैं यहाँ पे फ्लावर बना रही हूँ, आप चाहे तो रेड कलर का इस्तेमाल कर सकती हैं या फिर कोई भी कलर का इस, ऊन के इस्तेमाल से आप इस फ्लावर को बना सकती हैं। तो देखिए पहले हम फंदे निकालेंगे और इसमें सिंपल सा ज्ञान ओवर करेंगे। इस तरीके से ऊन को लपेटेंगे और वापस उसी होल में हमें सिलाई को इन करना है और एक फंदे फंदे वापस से निकाल लेने हैं और खींच के हमें इसे बराबर कर लेना है, थोड़ा लूज करना है इसे। वापस से हमें यहाँ पे ज्ञान ओवर करना है और इस तरीके से फंदे बनाने हैं। आप इसमें जितना चाहे बड़ा फूल बना सकती हैं। आपको इस तरीके से ढेर सारे फंदे बनाने हैं। तो ये फूल के जो हैं ये बड़े बढ़ जाएंगे, ज़्यादा हो जाएंगे, और कम बनाएंगी तो इस तरीके से कम बनेगा। तो इस तरीके से आपको ज्ञान ओवर करके हमें ऐसे उनको सीधा ही लपेटना है सिलाई में और सिंपल से फंदे निकालने हैं इस तरीके से। मैं यहाँ पे एट फंदे निकाल रही हूँ। एट टाइम जो है मैं यहाँ पे ज्ञान ओवर करके और फंदे निकाल रही हूँ। तो जो भी है ये एक्स्ट्रा फंदे ही हैं, इसे हमें वापस से घटाना भी है। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से मैंने बहुत सारे फंदे बना लिए हैं और फिर इसे हम छोड़ देंगे, ब्लैक का इस्तेमाल नहीं करेंगे उनका। और फिर जो भी आप बेस के कलर के उनका बना रही हैं उससे आप बीनी करके इसे सीधा सीधा ही बीनना है।
वापस से हम आ जाते हैं इस वाले डिजाइन में। तो यहाँ पे भी देखिए फोर फंदे बीच में बचे हैं, तो हमें वन और टू, टू फंदे को बीनना है और वापस से सिलाई को इस तरीके से लेके जाना है और सेम प्रोसेस से यहाँ पे एक फंदे निकालने हैं, फिर ज्ञान ओवर करना है, फिर वापस से उसी होल में सिलाई को लेके जाना है और इस तरीके से फंदे निकालने हैं और इसे हमें खींच के बराबर कर भी, बराबर भी रखना है, वरना ये फूल जो है सिकुड़ जाएंगे। तो इस वजह से देखिए सिंपल से ज्ञान ओवर करेंगे, सिलाई में ऊन को घ-, घुमाएंगे और इस तरीके से वापस से हमें बनाना है। उसी होल में हमें बार बार एक रिपीट करते जाना है और ज्ञान ओवर करके इस तरीके से निकाल लेने हैं। फिर जो है नेक्स्ट जो है हम येलो कलर के ऊन से हमें बनाना है सीधा सीधा फंदा। दो फंदे बीन लेंगे। उसके बाद फिर हमें यहाँ पे इस तरीके से सिलाई को इन करना है और फंदे निकालने हैं। ज्ञान ओवर करना है, वापस से हमें उसी होल में सिलाई को इन करना है और फंदे निकालने। कोई भी दिक्कत आ रही है फ्रेंड्स इस डिज़ाइन को बनाने में तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकती हैं, मैं आपकी हेल्प करूंगी। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसके नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप उस वीडियो का देख करके इस्तेमाल कर सकें। इस टाइप से आपको बना लेना है। फिर हमें नेक्स्ट इसी तरीके से आपको पूरी रो जो है बना के कंप्लीट करना है। अब मैं इसे घटाने के लिए बताऊंगी आपको। तो ये पूरी रो हमें सिंपल ही बीन करके कंप्लीट करनी है।
कुछ इस तरीके से। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। रॉन्ग साइड में देखिए यहाँ पे ये सभी फंदों को ये येलो कलर के ऊन से जो है उसे हम इस तरीके से उल्टे उल्टे बीन करके कंप्लीट करेंगे। अब हम आ जाते हैं ये ब्लैक कलर के ऊन में। जितने भी फंदे हमने यहाँ पे बढ़ाए हैं उसे हम एक साथ सिलाई में इस तरीके से लेंगे और एक साथ ही हमें इसे घटा देना है। देखिए इस तरीके से, फिर इसको हम छोड़ देंगे ऐसे। फिर नेक्स्ट हमें आगे बढ़ जाना है। तो यहाँ पे जितने भी फंदे हमने बढ़ाए हैं वो हमारे घट चुके हैं, प्लस यहाँ पे एक फंदा एक्स्ट्रा भी बन चुका है, तो इसे हमें बीच में ही घटाना पड़ेगा, वरना फिर जितने फंदे आप बढ़ाए हैं उससे कहीं ज़्यादा जितने भी आपने फ्लावर बनाए हैं उतने ही आपके फंदे बढ़ जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से जो है यहाँ पे एक साथ ही इसे हमें यहाँ पे घटा लेना है और साथ ही उसी के पास में ही ये दो फंदों का एक फंदा करेंगे। तो जो भी फंदे यहाँ पे हमारे बढ़े हैं वो यहाँ पे घट चुके हैं। वापस से हमें यहाँ पे देखिए सभी फंदों को इस तरीके से घटाना है और ये साथ ही यहाँ पे दो फंदों का एक फंदा करेंगे और नेक्स्ट हमें इस तरीके से बना लेना है। देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से ये बन जाएगा। अब जो है एक लाइन आप सीधा बीन लें या फिर यहाँ से फिर से वापस से हमें फोर सिलाई बीन करके फिर नेक्स्ट डिजाइन का आप इसी तरीके से डिजाइन बना सकती हैं। यहाँ पे मैं यहाँ पे फोर चार मोती लगा करके आपको दिखाया है। अगर आपको पसंद है तो आप लगा सकती हैं, नहीं तो फिर आप ऐसे भी रख सकती हैं। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को ये डिज़ाइन और ये वीडियो बहुत ही पसंद आए होंगे। तो पसंद आते हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर लें और सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching my video. Thank you.